Hello friends, welcome to Xmart Study 2.0 YouTube channel. तो साथियों, चंद्रमा पर झंडा फहराने के बाद अब हमारा देश और हमारे देश के वैज्ञानिक निकल पड़े हैं सूर्य की ओर, और आज Aditya-L1 नाम से सूर्य के अध्ययन के लिए पहला उपग्रह लॉन्च किया जा चुका है। तो आज इस क्लास में Aditya-L1 से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर क्लास में करेंगे, जो कि आपसे परीक्षाओं में 100% पूछा जाएगा। तो साथियों, ये ट्रेंडिंग टॉपिक है Current Affairs का, तो अंत तक देखना है। मैंने वो सारे important questions इस क्लास में ऐड कर दिया है, जो कि Aditya-L1, जो कि भारत का पहला सूर्य मिशन है, उससे आपसे पूछे जा सकते हैं। तो फटाफट से क्लास को एक लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। आप में से कोई भी साथी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। तो साथियों चलिए फिर देखते हैं क्वेश्चंस। और आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है, Aditya-L1 ये कब लॉन्च किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, Aditya-L1 को कब लॉन्च किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा 2 सितंबर 2023 को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखिए, Aditya-L1 जिस टाइम लॉन्च हुआ था वहां से आपको ये फोटो इस प्रकार से देख, देख सकते हैं। ये Aditya-L1 का लॉन्चिंग फोटो है। चलिए आगे देखते हैं, Aditya-L1 सूर्य और सौर प्रभाव मंडल का निरीक्षण करने वाला कौन सा मिशन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, Aditya-L1 सूर्य और सौर प्रभाव मंडल का निरीक्षण करने वाला कौन सा मिशन है? तो याद रखिएगा पहला, पहला यानी फर्स्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं, Aditya-L1 को कौन से रॉकेट से लॉन्च किया गया है? ये क्वेश्चन साथियों मस्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, Aditya-L1 को कौन से रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, P S L V C, P S L V C fifty seven, option number A correct answer होगा, माफी चाहते हैं। देखिए, P S L V C fifty seven नामक रॉकेट से Aditya-L1 को लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, Aditya-L1 का वजन कितना है? तो देखिए, Aditya-L1 का वजन कुल कितना है? तो राइट आंसर हो जाएगा 1475 केजी। याद रखिए 1475 केजी कुल वजन है Aditya-L1 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Aditya-L1 ये कितने बजे लॉन्च किया गया? ठीक है, तो देखिए Aditya-L1 को कितने बजे लॉन्च किया गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, देखिए सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर, ठीक है, ग्यारह बजकर पचास मिनट पर याद रखिएगा सुबह में। तो option number B correct answer हो जाएगा। अगला है आदित्य L1 mission अपने साथ कितने पेलोड ले जा रहा है? तो देखिए आदित्य L1 mission जो है वो अपने साथ कितने पेलोड को लेके जा रहा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सात पेलोड को। और देखिए ये सात पेलोड कौन-कौन से हैं, मैं हर एक का नाम आपको बता देता हूं क्योंकि आपकी जानकारी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पहला तो है देखिए विजिबल एमिशन लाइन क्रोनोग्राफ, ठीक है, एक हो गया आपका विजिबल एमिशन लाइन कोरोनोग्रा-, कोरोनाग्राफ, दूसरा हो गया सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप, ठीक है, तीसरा हो गया साथियों Aditya solar wind particle experiment, एक हो गया आपका चौथा प्लाज्मा, देखिए plasma analyser package for Aditya, ठीक है, पेलोड। फिर हो गया आपका पांचवा solar low energy x-ray spectrometer, ठीक है, एक हो गया आपका high energy, high energy L one orbiting x-ray spectrometer, सातवां हो गया आपका advanced, advanced tri axial high resolution digital manometer, माफ करना मैग्नोमीटर, ठीक है। ये सातों पेलोड हैं जो कि आदित्य L1 अपने साथ लेकर गया है, ठीक है। अब देखिए सात पेलोड में कितने पेलोड सूरज को ऑब्जर्व करेगा? तो टोटल तो सात पेलोड है रॉकेट में, लेकिन सात में से कितने पेलोड हैं जो कि सूरज को ऑब्जर्व करेगा? तो याद रखिएगा चार, ठीक है। तो राइट है ऑप्शन नंबर बी चार पेलोड, याद रखिएगा। अगला है आदित्य L1 को लॉन्च करने में कितना खर्चा हुआ है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए आदित्य L1 जो कि भारत का पहला सूर्य मिशन है और साथियों इसको लॉन्च करने में लगभग तीन सौ अठहत्तर, देखिए तीन सौ अठहत्तर दशमलव तिरपन करोड़ रुपए का खर्च हुआ है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा तीन सौ अठहत्तर दशमलव तिरपन करोड़ रुपए का। आगे देखते हैं, आगे अगला क्वेश्चन है आदित्य L1 का उद्देश्य क्या है? तो देखिए आदित्य L1 का उद्देश्य क्या है? तो सूर्य के बारे में जानकारी प्राप्त करना, सूर्य का अध्ययन करना, ठीक है। सूर्य के बारे में L1 point से जितनी भी जानकारी प्राप्त की जा सकती है उन सारी जानकारियां प्राप्त करना और उस पर अध्ययन करना। तो करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है आदित्य L1 को सूर्य तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? तो देखिए समय मंथ में अगर पूछे तो तीन से चार मंथ आपको टिक करना है। दिन पूछे तो मैंने अलग क्वेश्चन ऐड किया है, आपको बताऊंगा आगे कितना दिन लगभग लगेगा। तो देखिए आदित्य L1 को सूर्य तक पहुंचने में तीन से चार महीने का समय लगेगा साथियों। अगला क्वेश्चन है भारत का पहला सूर्य मिशन आदित्य L1 को कहां से कमांड मिलेगा? यानी आदित्य L1 इसको कौन कमांड करेगा या उसका कमांड कहाँ से मिलेगा? तो इसका कमांड सिंपल सी बात है, इसरो से मिलेगा। इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 15 अगस्त सन उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है और अभी इसरो के चेयरमैन कौन है? तो एस सोमनाथ जी, ठीक है, एस सोमनाथ जी अभी कौन है? तो इसरो के चेयरमैन हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 को कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, ध्यान से देखिएगा। आदित्य L1 को कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो याद रखिए आदित्य L1 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, सार जिसको बोलते हैं, तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया है। और साथियों सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र ये कहाँ पर स्थित है? तो श्री हरिकोटा में, श्री हरिकोटा में। श्री हरिकोटा भारत के किस राज्य में है? तो ये आंध्र प्रदेश में स्थित है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 कितने किलो वर्ग का उपग्रह है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। तो देखिए आदित्य L1 ये कितने किलो वर्ग का उपग्रह है? तो याद रखिएगा साथियों, देखिए 400 किलो वर्ग का। कितने किलो वर्ग का उपग्रह है आदित्य L1? तो याद रखिएगा 400 किलो वर्ग का उपग्रह है। आगे देख लेते हैं, तो आज का अगला क्वेश्चन है, देखिए इसरो द्वारा लॉन्च किया गया या जा रहा नहीं गया, ठीक है, तो इसरो द्वारा लॉन्च किया गया आदित्य L1 mission पृथ्वी से लगभग कितनी दूरी पर है? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर होगा लगभग एक दशमलव पाँच मिलियन, एक दशमलव पाँच मिलियन किलोमीटर, यानी हम इसको बोल सकते हैं, ठीक है, देखिए इसको हम बोल सकते हैं साथियों एक दशमलव पाँच मिलियन, यानी लगभग जो है आप मान के चलिए कि आ, बिल्कुल पंद्रह लाख, ठीक है, पंद्रह लाख किलोमीटर दूर पर स्थित है। देखिए यहाँ पर मैंने फ़ोटो ऐड कर दिया है, जैसे कि देखिए ये है आपका L1 पॉइंट, ठीक है, देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है ये है L1 पॉइंट, ये है आप हमारा पृथ्वी, और यहाँ से इसकी दूरी देखिए 1.5 मिलियन किलोमीटर है, ठीक है, कितना किलोमीटर? 1.5 मिलियन। ये है L1, देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, अच्छे से समझ लीजिए। ये है आपका साथियों सन, ये है सूर्य का फोटो यहाँ पर आप देख रहे हैं, और यहाँ सूर्य से इतना दूर पर ये स्थित है L1 पॉइंट, ठीक है, ये L1 पॉइंट है, और ये हमारा पृथ्वी है जो कि यहाँ से जो है ये 1.5, 1.5 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर ये स्थित है, ठीक है। चलिए तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, Aditya-L1 किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो देखिए Aditya-L1 mission जो है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों इसरो के द्वारा। इसरो मैंने अभी आपको बताया इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो आगे अगला क्वेश्चन है, Aditya-L1 को सूर्य तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? तो देखिए Aditya-L1 को सूर्य तक पहुंचने में कितने दिन का समय लगेगा? तो कितने दिन का? तो लगभग 127 दिन का साथियों। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी, 125 से 127 दिन, ठीक है, 125 से 127 दिन का लगभग समय लगेगा Aditya-L1 को सूर्य तक पहुंचने में। अगला क्वेश्चन है, इस मिशन को यानी Aditya-L1 mission को किस कक्षा में लॉन्च किया जाएगा? तो जैसे कि मैंने अभी फोटो में आपको दिखाया कि साथियों Aditya-L1 को सूर्य के L1 पॉइंट पर, L1, L1 का फुल फॉर्म होता है लैग्रेंज पॉइंट, ठीक है, L1, ये जो L1, L1 हमने पढ़ा अभी, तो इस L का फुल फॉर्म है लैग्रेंज, याद रखिएगा लैग्रेंज बिंदु या लैग्रेंज, लैग्रेंज पॉइंट इसको हम बोल सकते हैं। तो साथियों आज देखिए भारत का जो पहला सूर्य मिशन है Aditya-L1, इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं वो मैंने सारे ही इस क्लास में आपको करा दिए। आपको आज का क्लास कैसा लगा है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्लास को एक लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, और इससे बाहर जो क्वेश्चन बनते हैं, जो क्वेश्चन बचे हुए हैं, मैं एक और एक क्लास आपके लिए लेकर आऊँगा, उसमें आप लोग देख लेना, ठीक है, उसमें सारे क्वेश्चंस ऐड करके मैं आपको बता दूंगा। चलिए तो क्लास को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। और साथियों देखिए, नए साथी अगर आप में से कोई भी है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, इससे आपको सारे क्लासेस का नोटिफिकेशन आएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।